हेलो दोस्तों, welcome to Uttarakhand GK very easy tricks. और आज से हम शुरू करने जा रहे हैं हिंदी क्या एक नई सीरीज, ठीक है। तो हिंदी की एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं हम, क्योंकि हिंदी दोस्तों काफ़ी महत्वपूर्ण है। भले ही आप वो उत्तराखंड के एग्जाम्स की दृष्टि से देखें, UKSSSC, UKPSC या यूपी के एग्जाम से, या फिर आप अगर सेंट्रल लेवल की एग्जाम की तैयारी करते हैं तो वहाँ पर भी बहुत से एग्जाम्स में हिंदी पूछी जाती है। खासकर अगर हमारे उत्तराखंड की बात करें तो UKSSSC और UKPSC के मैक्सिममली सभी एग्जाम्स में हिंदी पूछी जाती है। और UKSSSC ग्रुप सी के जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें तो डायरेक्टली ट्वेंटी मार्क्स की हिंदी पूछी जाती है। तो UKSSSC या UKPSC के द्वारा जितने भी हमारे पेपर होते हैं मैक्सिममली वहाँ पर हिंदी पूछी जाती है। और उन सभी पेपर्स के लिए ये सीरीज हमारी काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। भले ही हम बात करें सात सौ छियालीस पोस्ट कनिष्ठ सहायक की जो आई हुई हैं, या फिर जो भविष्य में आएंगी वीडियो वीपीडीओ, या फिर इसके अलावा जो अन्य पोस्ट होती है वहाँ पर भी ये हिंदी की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। तो अगर आपको ये सीरीज पसंद आती है तो आप लोग बता सकते हैं, इस सीरीज को हम कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। और इसी के साथ साथ आप लोगों की ट्रैफिक पुलिस में जो वैकेंसी आने वाली है दोस्तों, उसमें जो कॉन्स्टेबल की पोस्ट है वहाँ पर भी ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मार्क्स तक की हिंदी पूछी जाती है हंड्रेड में से। और जो सब इंस्पेक्टर का उसमें एग्जाम होगा वहाँ पर भी हंड्रेड मार्क्स की हिंदी पूछी जाती है। तो इसी कारण हिंदी की हमने एक नई सीरीज शुरू करी है। अगर आप लोगों को पसंद आएगी तो इसी के हम कंटिन्यू करेंगे, और पसंद आती है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और शेयर भी जरूर कर सकते हैं। तो आज का हमारा जो पहला टॉपिक रहेगा दोस्तों वो है इसमें राष्ट्रभाषा और राजभाषा से संबंधित प्रश्नोत्तर। राष्ट्रभाषा और राजभाषा से संबंधित प्रश्नोत्तरी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बात कर लेते हैं कि राष्ट्रभाषा क्या होती है, ठीक है। राष्ट्रभाषा यानी कि ऐसी भाषा जो कि राष्ट्र के द्वारा मान्यता प्राप्त होती है, वही कहलाती है हमारी मेनली क्या, राष्ट्रभाषा। आप ही कह सकते हैं दोस्तों कि राष्ट्र के काम धाम करने के लिए या राष्ट्र में सरकारी कामकाज करने के लिए जो भाषा आवश्यक होती है उसी को राष्ट्रभाषा कहा जाता है। यानी कि अगर राष्ट्र का प्रत्येक नागरिक उस भाषा को जानता हो, उस भाषा में संवाद कर सकता हो, उस भाषा में लिख सकता हो, व्यवहार कर सकता हो, वही होती है हमारी क्या, राष्ट्रभाषा, ठीक है। तो डायरेक्टली आप इजीली लैंग्वेज में अगर लिखना चाहते हैं तो ऐसा लिख सकते हैं कि राष्ट्रभाषा राष्ट्र द्वारा मान्यता प्राप्त भाषा होती है जो कि किसी देश की संस्कृति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होती है, जिससे संपूर्ण राष्ट्र में भाषा संबंधित कार्य जो भी होते हैं हमारे, जैसे कि लिखना, पढ़ना, वार्तालाप करना, बोलना में प्रमुख रूप से प्रयोग लाया जाता है, ठीक है। यानी कि ऐसी भाषा जिसमें राष्ट्र के द्वारा कार्य किया जाए वह होती है हमारी क्या, राष्ट्रभाषा, ठीक है। अब हम बात करते हैं हिंदी। हिंदी क्या हमारी राष्ट्रभाषा है? नहीं दोस्तों, हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है। हिंदी क्या है, हमारी राजभाषा है। अभी हम उसके बारे में बात करेंगे कि हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा क्यों नहीं है। क्योंकि दोस्तों राष्ट्रभाषा ऐसी भाषा होती है जिसे राष्ट्र के समस्त नागरिक समझ सकें, बोल सकें या फिर जानते हो या फिर उस भाषा के संबंध में व्यवहार करते हो। जबकि अगर आप भारत की बात करेंगे तो भारत में दक्षिण के जो राज्य है वहाँ पर हिंदी काफ़ी कम प्रयोग में लाई जाती है। वहाँ पर जो उनकी नॉर्मल लैंग्वेज है या तो वो प्रयोग में लाई जाती है या फिर वहाँ पर इंग्लिश प्रयोग में लाई जाती है। इसी कारण हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा नहीं है। अब हम बात करते हैं कि राजभाषा क्या होता है, ठीक है। राजभाषा से आप समझ सकते हैं डायरेक्टली राजकाज की भाषा, यानी कि जो भी हमारे सरकारी कामकाज होते हैं उनको चलाने के लिए जो आवश्यक भाषा होती है वही हमारी क्या होती है, राजभाषा कहलाती है। यानी कि राजकाज करने की जो भाषा होती है वह राजभाषा कहलाती है, जो कि देश के राजकीय कार्यों के लिए प्रयुक्त की जाती है, ठीक है। और राजभाषा को ही आप एक हिसाब से प्राचीन समय में अगर हम कहें राजा नवाबों के समय पे इसे दरबारी भाषा के नाम से भी जाना जाता था और अभी ऑफिशियली लैंग्वेज के नाम से भी आप इसे जान सकते हैं। तो बाकी सारी चीज़ें आपकी जो नीचे हम क्वेश्चंस पढ़ेंगे उसमें क्लियर हो जाएंगी। तो राष्ट्रभाषा क्या होती है? राष्ट्र की कोई भाषा, यानी कि संपूर्ण अगर राष्ट्र में एक ही भाषा चलती है तो उसे हम कहते हैं राष्ट्रभाषा। राजभाषा क्या होती है कि राज्य के अलग अलग हिस्सों में अगर अलग अलग भाषाओं में कार्य किया जाता है या सरकारी कामकाज को चलाने की जो भाषा होती है, राजकाज की जो भाषा होती है, वही हमारी होती है क्या, राजभाषा, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें हिंदी हमारी क्या है दोस्तों, ठीक है, एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है इससे पहले कि हिंदी हमारी क्या है, राष्ट्रभाषा है या फिर राजभाषा है। हिंदी हमारी राजभाषा है, यानी कि क्या है, कामकाज की भाषा है, सरकारी कामकाज को चलाने की जो भाषा है वो है हिंदी, ठीक है। लेकिन अगर इसी के बारे में अगर हम फैक्ट बात करें तो हिंदी को बहुत सारे लोग ऐसा चाहते थे कि हिंदी को राष्ट्रभाषा मनाया जाए, लेकिन दक्षिण के जो राज्य है वहाँ इसका काफ़ी विरोध हुआ, जिस कारण हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित ना करके राजभाषा घोषित किया गया। अब सबसे पहला दोस्तों एक प्रश्न यहाँ से ये भी बनता है कि हिंदी को राष्ट्रभाषा के प्रस्ताव के रूप में कब मंजूरी दी गई थी? तो सर्वप्रथम दोस्तों उन्नीस सौ अठारह में महात्मा गांधी के समय पर एक सम्मेलन हुआ था जिसे जानते हैं क्या, हिंदी साहित्य सम्मेलन के नाम से। उन्नीस सौ अठारह में कहां पर हुआ था? इंदौर में हुआ था, ठीक है। जिसके तहत एक प्रस्ताव पारित किया गया कि हिंदी को राष्ट्रभाषा माना जाएगा। तो प्रश्न आपसे बन सकता है कि सर्वप्रथम हिंदी को राष्ट्रभाषा मानने से संबंधित प्रस्ताव कब पारित किया गया और कहां किया गया? तो उन्नीस सौ अठारह में हिंदी साहित्य सम्मेलन उन्नीस सौ अठारह इंदौर में किया गया था, ठीक है। तो ये तो प्रश्न है, आगे हम इसके बारे में बात कर लेंगे। तो पहला हमारा क्वेश्चन है आज का कि राष्ट्रभाषा होती है, तो आप ऑप्शन देख सकते हैं, अधिकतर राज्यों की भाषा, राज्य विशेष की भाषा, राष्ट्र की राजधानी की भाषा या फिर राष्ट्र के लोगों की संघर्ष भाषा, ठीक है। तो आप लोग इसके आंसर भी साथ साथ में दोस्तों देते हुए चल सकते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। राष्ट्रभाषा क्या होती है? राष्ट्र के लोगों की संपर्क भाषा जो होती है वही होती है हमारी क्या, राष्ट्रभाषा। और मैंने आपको बता दिया कि समस्त राष्ट्र में प्रयुक्त भाषा या फिर जन भाषा जिसे सभी लोग जानते हो, बोलते हो, लिखते हो, समझते हो, वही हमारी क्या कहलाती है, राष्ट्रभाषा कहलाती है। यानी कि समस्त राष्ट्र के सभी लोग जिस भाषा में विचार विनिमय कर सकते हो या एक दूसरे को पहचानते हो वो होती है हमारी क्या, राष्ट्रभाषा, ठीक है। अगर हम राष्ट्रभाषा की बात करें दोस्तों तो राष्ट्रभाषा कोई भी संवैधानिक शब्द नहीं है, ठीक है। अगर हम बात करें कि राष्ट्रभाषा शब्द क्या कोई संवैधानिक शब्द है, नहीं है दोस्तों, लेकिन ये एक प्रयोगात्मक और व्यवहारिक शब्द है, ठीक है। राष्ट्रभाषा का प्रयोग देशव्यापी होता है, यानी कि सारे देश की संपर्क भाषा अगर एक ही होती है तो वह कहलाती है वहां की क्या, राष्ट्रभाषा। तो ऑप्शन नंबर डी है इसका, राष्ट्र के लोगों की संपर्क भाषा राष्ट्रभाषा होती है। दूसरा हमारा क्वेश्चन है कि दोस्तों राजभाषा किसे कहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं, जिसका प्रयोग राजा करता है, जिसमें साहित्य लिखा जाता है, जिसका क्षेत्र सारा राष्ट्र होता है, या जिसका प्रयोग सरकारी कामकाज में होता है। तो मैंने आपको बता दिया था राजभाषा के बारे में क्या, राजकाज की भाषा। राजकाज यानी कि सरकारी कामकाज चलाने के लिए जो राजकाज करने की जो भाषा होती है उसे वो कहते हैं हम क्या, राजभाषा। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जिसका प्रयोग सरकारी कामकाज में होता है। और हिंदी हमारी क्या है दोस्तों, हिंदी हमारी राजभाषा है, ठीक है। और राजभाषा क्या एक संवैधानिक शब्द है? हाँ बिल्कुल, राजभाषा एक क्या है, संवैधानिक शब्द है। कैसे है राजभाषा संवैधानिक शब्द दोस्तों? आप लोगों ने पढ़ा होगा चौदह सितंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को संवैधानिक रूप से हमारी राजभाषा घोषित किया गया था। तो भारत की राजभाषा क्या है, हिंदी है, ठीक है। इसी कारण हम चौदह सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में भी मनाते हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न क्लियर हो गया, राजभाषा क्या है, एक संवैधानिक शब्द है। और हिंदी को हमारी राजभाषा कब घोषित किया गया था, तो चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को हमारी राजभाषा घोषित किया गया था। किस आर्टिकल के तहत, तो आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस के तहत कहा गया था दोस्तों कि संघ की राजभाषा या फिर हमारे जो देश की राजभाषा हिंदी होगी और उसकी लिपि क्या होगी, देवनागरी होगी। लेकिन जिस टाइम पे दोस्तों चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था, उस समय कहा गया था कि यह जो निर्णय है वह उन्नीस सौ पैंसठ तक ही वैलिड होगा, उसके बाद सभी राज्यों में हिंदी को लागू कर दिया जाएगा और उसे राष्ट्रभाषा के रूप में दर्जा दे दिया जाएगा। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ा, हिंदी दोस्तों हमारी राष्ट्रभाषा कभी नहीं बन पाई और ना ही अब आने वाले समय में कभी बन पाएगी, ठीक है। मेनली दक्षिण के राज्य हमेशा से इसके विरोध में रहते हैं कि हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित ना किया जाए। तो अगला हमारा क्वेश्चन आप बात करते हैं कि संवैधानिक दृष्टि से हिंदी भारत की क्या है। तो मैंने आपको बता दिया संवैधानिक दृष्टि से हिंदी भारत की क्या है दोस्तों, राजभाषा है, यानी कि ओनली जनभाषा है जिसे सरकारी कामकाज की भाषा या फिर आप दरबारी भाषा कहकर भी संबोधित कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि इसकी प्राथमिक शर्त ये होती है कि राजनीतिक जो हमारी कार्यकाज होते हैं वह इसमें चलते हैं और राजभाषा का जो प्रयोग होता है वह एक सीमित क्षेत्र में होता है। अगला हमारा क्वेश्चन है किस किस क्रम में सत्य कथन है, ठीक है। आपको इसमें से सत्य कथन बताना है कि सरकारी कामकाज की भाषा को राजभाषा कहते हैं, संविधान की आठवीं अनुसूची में पंद्रह भाषाएं हैं, संविधान में हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है। तो कौन सा कथन सत्य है आप देख के बता सकते हैं दोस्तों कि क्या सरकारी कामकाज की भाषा को राजभाषा कहते हैं, ठीक है। अब देखिए बी क्यों सत्य है, क्योंकि संविधान की आठवीं अनुसूची में पंद्रह भाषाएं ना होकर कितनी भाषाएं हैं, बाईस भाषाएं हैं, ठीक है। और इसी के साथ साथ संविधान में हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित न करके राजभाषा घोषित किया गया था। तो कौन सा कथन सत्य है, ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सत्य होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि संविधान की किस अनुसूची में राजभाषाओं को सम्मिलित किया गया है। तो संविधान की आठवीं अनुसूची में राजभाषाओं को सम्मिलित किया गया है, ठीक है। अब बात आती है कि संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है दोस्तों। तो संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। डायरेक्टली आपको नोट करना है बाईस भाषाओं को, ठीक है। लेकिन जब संविधान हमारा निर्माण हुआ था स्टार्टिंग में चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, उस टाइम पे जब हमारा सब संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, उस टाइम पे कितनी भाषाओं को राजभाषाओं के रूप में मान्यता दी गई थी? उस टाइम पे मात्र 14 भाषाओं को राजभाषा के रूप में मान्यता दी गई थी। लेकिन वर्तमान समय में कितनी भाषाओं को राजभाषा के रूप में मान्यता दी गई है दोस्तों? 22 भाषाओं को, ठीक है। अगर हम बात करें राजभाषा से संबंधित संशोधनों के बारे में, तो इसके बारे में बताया गया किस आर्टिकल में? आर्टिकल 347। ये भी काफी महत्वपूर्ण है दोस्तों। जब भी जैसे संविधान निर्माण के समय कितनी राजभाषाएं थी? 14 राजभाषाएं थी, वर्तमान में कितनी है? 22। तो किस आर्टिकल के तहत ऐसा होता है? आर्टिकल 347 के अनुसार। इसमें कहा गया दोस्तों, यदि किसी राज्य का जनता या फिर राज्य की जो अधिकतम अनुपात है वह चाहता है कि उसके द्वारा बोली जाने वाली कोई भाषा सरकारी भाषा हो तो राष्ट्रपति उसे अनुमति दे सकता है। और समय समय पर राष्ट्रपति उसे अनुमति देते रहे दोस्तों, जिस कारण जो राजभाषाएं थी हमारी 14 से बढ़कर अब वर्तमान में कितनी हो गई है? 22 हो गई है, ठीक है। अगर आप इसे नोट करना चाहते हैं तो 14 राजभाषाएं मैं बोलूंगा, आप इसे नोट कर सकते हैं, क्योंकि एग्जाम्स में यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। आपको मेनली चार भाषाएं दे देगा और इसमें से पूछ देगा निम्न में से कौन सी भाषा अनुसूची 8 में वर्णित नहीं है या फिर जो हमारी राजभाषाएं होती हैं उसमें सम्मिलित नहीं है, ठीक है। तो अगर आप पहले की 14 भाषाओं के बारे में बात करें तो वो थी असमिया, बांग्ला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, मराठी, मलयालम, पंजाबी, संस्कृत, तेलुगु, उर्दू, उड़िया और तमिल, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें सबसे पहले राजभाषा में संशोधन कब हुआ, ये प्रश्न भी आपसे पूछा जाता है कि राजभाषा में सर्वप्रथम संशोधन कब हुआ था, ठीक है। तो 12वां संविधान संशोधन था दोस्तों, कब हुआ था? 1967 पे। ट्वेल्थ संविधान संशोधन हुआ था 1967 में दोस्तों, जिसमें कि सर्वप्रथम सिंधी को राजभाषा के रूप में जोड़ा गया था। तो प्रश्न बन सकता है कि राजभाषा से संबंधित प्रथम संशोधन कब और मतलब कब हुआ था, ठीक है। तो कब हुआ था? बारह वे संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ सड़सठ में, ठीक है। और कौन सी भाषा को जोड़ा गया था इसमें? सिंधी को जोड़ा गया था। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि राजभाषा में संशोधन में सर्वप्रथम किस भाषा को जोड़ा गया था? सिंधी भाषा को जोड़ा गया था। कब? उन्नीस सौ सड़सठ में। तो कितनी हो गई आप? पंद्रह हो गई, ठीक है। उसके बाद दोस्तों होता है हमारा क्या? इकहत्तरवां संविधान संशोधन। इकहत्तरवां संविधान संशोधन जो कि कब होता है? नाइनटीन नाइनटी टू में, ठीक है। और 1992 में दोस्तों मेनली तीन भाषाओं को राजभाषा के रूप में जोड़ा गया था, ठीक है। और इसकी ट्रिक है क्या? नमक। नौ से नेपाली, ठीक है, नेपाली को भी राजभाषा के रूप में जोड़ा गया था। और मौ से मणिपुरी, ठीक है, और कौ से हो जाएगा क्या दोस्तों? कोंकणी। इन तीन भाषाओं को इकहत्तरवें संविधान संशोधन 1992 द्वारा राजभाषा घोषित किया गया था। उसके बाद होता है क्या? बयानबेवां संविधान संशोधन। ये कब होता है दोस्तों? ये होता है 2003 में, ठीक है। और इसमें मुख्यतः चार भाषाओं को राजभाषाओं के रूप में जोड़ा गया था। और इसकी ट्रिक है क्या? एम एस डी बी, ठीक है। अभी चार भाषाएं कौन कौन सी थी? मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो, मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो, ठीक है। और इस प्रकार वर्तमान समय में कितनी राजभाषाओं को मान्यता दी गई है? बाईस राजभाषाएं हैं, ठीक है। और बाईस राजभाषाओं के नाम भी मैंने आपको बता दिया है। और यहाँ से संशोधन से संबंधित प्रश्न भी पूछता है दोस्तों कि सिंधी को राजभाषा के रूप में कौन से संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था, तो वो आपको याद रखना है बारहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा। नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी को कब जोड़ा गया था? इकहत्तरवें संविधान संशोधन नाइनटीन नाइन्टी टू द्वारा। और इसी के साथ साथ एमएचडीबी यानी कि एमएचडीबी यानी कि मैथिली, संथाली, डोगरी और बोडो को कब जोड़ा गया था? दो हज़ार तीन में बयानवे संविधान संशोधन के तहत। और वर्तमान में कितनी राजभाषाएं हैं आठवीं अनुसूची में? बाईस, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में एक देवनागरी लिपि सुधार समिति गठित की गई थी, जिसके अध्यक्ष कौन थे? वो थे आचार्य नरेंद्र देव जी, ठीक है। और यहाँ से आपसे डायरेक्टली ये प्रश्न भी पूछा जाता है दोस्तों कि देवनागरी लिपि सुधार समिति का गठन कब किया गया था? तो उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? वो थे आचार्य नरेंद्र देव, ठीक है। आपको एक क्वेश्चन भी डायरेक्टली नोट डाउन करना है। अब देखिए देवनागरी क्या है दोस्तों? देवनागरी हमारी लिपि है। जो हमारा आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस था दोस्तों, राजभाषा संबंधित जो हमारा भाग है संविधान वो है भाग सत्रह, ठीक है। ये भी आप नोट कर लीजिएगा कि राजभाषा संबंधित भाग कौन सा है हमारे संविधान में, भाग सत्रह है, ठीक है। उसमें जो आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक के अनुच्छेद है, ठीक है। तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक के जो अनुच्छेद है वह राजभाषा से संबंधित है, जिसमें जो आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस है उसमें स्पष्टता कहा गया है दोस्तों कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी और उसकी लिपि क्या होगी? देवनागरी होगी, ठीक है। और देवनागरी लिपि के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे, जो एक क्वेश्चन हम पढ़ते हैं बाएं से दाएं लिखी जाती क्या देवनागरी लिपि। और देवनागरी लिपि के संबंध में एक प्रश्न UKSSSC के द्वारा हाल ही के एग्जाम्स में पूछा गया है दोस्तों कि देवनागरी लिपि कैसे लिखी जाती है, मतलब किस प्रकार की लिपि है, ठीक है। तो आपको याद रखना है देवनागरी लिपि वर्णात्मक लिपि है। अभी फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में ही यह प्रश्न पूछा गया था, किस प्रकार की वर्णात्मक लिपि है। और वर्णात्मक ऑप्शन में आपको नहीं मिलेगा तो आप वहां पर अक्षरात्मक भी कर सकते हैं, क्या अक्षरात्मक। लेकिन पहली प्रेफरेंस आपको देवनागरी किस प्रकार की लिपि है, वर्णात्मक लिपि है, ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। और कौन से अनुच्छेद में कहा गया कि देवनागरी हमारी लिपि होगी, तो आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस में कहा गया है। अगला हमारा क्वेश्चन है हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था चौदह सितंबर, क्योंकि दोस्तों चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ही हिंदी को हमारी राजभाषा घोषित किया गया था, इस कारण चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें, ये तो है दोस्तों राष्ट्रीय हिंदी दिवस, वहीं हम बात करें विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है दोस्तों दस जनवरी को, ठीक है। ये दोनों आपको याद रखने हैं क्योंकि ये कंफ्यूजन करता है एग्जाम्स में, ठीक है। विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी और राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है कब दोस्तों? चौदह सितंबर को। राष्ट्रीय हिंदी दिवस चौदह सितंबर को तो इसलिए मनाया जाता है क्योंकि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी भाषा को संघ की राजभाषा के रूप में मान्यता दी गई थी, ठीक है। और विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी को इसलिए मनाया जाता है दोस्तों क्योंकि दस जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को नागपुर में प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था, ठीक है।
इसी के साथ साथ एक और है दोस्तों क्या, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 21 फरवरी को। ये तीनों पॉइंट आपको यहाँ से नोट डाउन करने हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि हिंदी को भारतीय संविधान में संघ की राजभाषा के रूप में मान्यता कब मिली थी? तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, जो कि मैं आपको बता चुका हूं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी? तो वो भी आपको बता चुका हूं क्या, अनुच्छेद 343 में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि क्या होगी, देवनागरी होगी, ठीक है। और प्रारंभ में कहा गया था दोस्तों कि ये जो शर्त है ये ओनली पंद्रह वर्षों की अवधि तक ही लागू रहेगी, यानी कि उन्नीस सौ पैंसठ तक ये अवधि लागू रहेगी, उसके बाद आगे देखा जाएगा, ठीक है। तो कब कब हुआ था? आर्टिकल उन्नीस सौ तैंतालीस, सॉरी आर्टिकल 343 में कहा गया था, ठीक है। और संविधान के भाग 17 में राजभाषा के बारे में बताया गया है, जिसमें आर्टिकल 343 से लेकर 351 तक के बारे में कहा गया है, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि संविधान में राजभाषा का प्रावधान किस अनुच्छेद में है, ठीक है। तो संविधान में राजभाषा का जो प्रावधान है दोस्तों वो है आर्टिकल 343 में, यानी कि संघ की जो राजभाषा होगी वो हिंदी होगी और लिपि कौन सी होगी, देवनागरी होगी, जो कि मैं आपको बता चुका हूं। अगला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि किस क्रम में कथन असत्य है, यानी कि इसमें से कौन सा कथन असत्य है ये पूछा गया है। संविधान में 14 सितंबर 1950 को हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था, तो ये तो दोस्तों यही कथन हमारा असत्य हो गया, क्योंकि हिंदी को राजभाषा कब घोषित किया गया था? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को घोषित किया गया था। इसी के साथ साथ दूसरा हमारा है कि हिंदी का राजभाषा के रूप में प्रयोग स्वतंत्रता के बाद ही प्रारंभ हुआ था। तो बिल्कुल दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ही तो उन्नीस सौ उनचास में हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था, तो इसी कारण हिंदी का राजभाषा के रूप में प्रयोग स्वतंत्रता के बाद प्रारंभ हुआ था। अगला है तीसरा कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस एवं तीन सौ उनचास में उच्चतम और उच्च न्यायालयों की भाषा के बारे में प्रावधान है। तो बिल्कुल सही है दोस्तों, जो आर्टिकल 348 है उसमें और आर्टिकल तीन सौ उनचास दोनों में उच्चतम और उच्च न्यायालयों की भाषा के बारे में प्रावधान है। यानी कि जब तक संसद कोई ऐसा उपबंध ना करे दोस्तों या कोई ऐसा संशोधन ना करे जिससे कि न्यायालय में हिंदी भाषा प्रयुक्त हो, तब तक न्यायालय की जो भाषा रहेगी वो होगी अंग्रेजी भाषा, ठीक है। इसी कारण दोस्तों आप लोगों ने हाई कोर्ट या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जितने भी हमारे कोर्ट्स होते हैं, सुप्रीम कोर्ट, वहाँ की जो लैंग्वेज होती है वो होती है इंग्लिश, ठीक है। वहाँ पे जो मेनली संवाद के लिए तो हिंदी और इंग्लिश दोनों यूज कर लेते हैं, लेकिन जो वहाँ का डॉक्यूमेंटली वर्क होता है वो क्या होता है, इंग्लिश में ही होता है और डायरेक्टली संविधान में ही ये कहा गया है, ठीक है, कि जब तक संसद ना चाहे या संसद इसको मंजूरी ना दे आर्टिकल 348 और तीन सौ उनचास के तहत, तब तक वहां पर कोई और भाषा प्रयुक्त नहीं हो सकती अंग्रेजी के अलावा। चौथा है संविधान के अनुच्छेद 345 का संबंध राज्य की राजभाषा और राजभाषाओं से है, ठीक है। तो अब 345 का संबंध दोस्तों बिल्कुल राज्य की राजभाषा और राजभाषाओं से है, ठीक है। यानी कि जब तक ऐसी व्यवस्था लागू रहेगी दोस्तों कि राज्य की राजभाषा या राजभाषाएं हिंदी ना हो जाए तब तक अंग्रेजी को जारी किया जाएगा, इस प्रकार का कोई प्रावधान इसमें था, ठीक है। तो इतने पॉइंट आप लोगों को याद रखने दोस्तों कि आर्टिकल 348 और 49 में उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालयों की भाषा के बारे में बताया गया है और आर्टिकल 345 में बताया गया है राज्य की राजभाषा और राजभाषाओं के संबंध में, ठीक है। यानी कि किसी राज्य का में जो राज्य में प्रयुक्त होने वाली भाषा होती है वह एक या एक से अधिक भाषाओं को भी अंगीकृत कर सकता है, ठीक है। जैसे कि हमारी अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड की जो हमारी राज मतलब भाषा है वो कौन सी है, प्रथम भाषा कौन सी है दोस्तों, मुख्य हिंदी है, ठीक है। और उत्तराखंड की द्वितीय राजभाषा कौन सी है तो वो है संस्कृत, ठीक है, संस्कृत, ठीक है। इस प्रकार से अगर राज्य चाहे तो आर्टिकल 345 के तहत ही वो एक से अधिक भाषाओं को भी अपनी भाषा बना सकता है या राजभाषा बना सकता है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान, और इसी के साथ साथ एक और आपको याद रखना है दोस्तों कि आर्टिकल 351 ये भी एग्जाम में पूछा गया है। ये आर्टिकल 351 में क्या बताया गया दोस्तों, hindi ka vikas क्रम के बारे में बताया गया है कि कैसे कैसे हिंदी का विकास होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में राजभाषा के संबंध में किन अनुच्छेदों में व्यवस्था की गई है। तो अगर राजभाषा के संबंध में अनुच्छेद मैंने आपको बता दिया है आर्टिकल 343 से लेकर 351, ठीक है। और संविधान के भाग 17 में राजभाषा के संबंध में बताया जाता है, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ था। और यह प्रश्न दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही प्रश्न डायरेक्टली पूछा गया था जो 1 दिसंबर को उत्तराखंड नैनीताल हाईकोर्ट का एग्जाम UKSSSC के द्वारा कराया गया था, उसमें कि राजभाषा अधिनियम कब पारित किया गया था। तो कब किया गया दोस्तों, 1963 में, यानी कि 10 मई उन्नीस को राजभाषा अधिनियम पारित किया गया था। और काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ठीक है। और संविधान के अनुसार ऐसा कहा गया था कि राजभाषा अधिनियम उन्नीस में पारित हुआ, जिसमें कितनी धाराएं थी, 9 धाराएं थी। इसमें धाराएं भी आपको याद रखना है कितनी धाराएं थी इसमें, मेनली इसमें 9 धाराएं थी, ठीक है। जब हमारा 26 जनवरी 1950 से दोस्तों संविधान लागू हुआ तो ऐसा कहा गया था कि आने वाले 15 वर्षों के पश्चात यानी कि 26 जनवरी 1965 के बाद सभी कार्यों में केवल हिंदी का ही प्रयोग होगा, ठीक है। ये कहा गया था कि 1965 के बाद सभी कार्यों में हिंदी का ही प्रयोग होगा। क्यों? क्योंकि देखिए 1947 में हमारा देश आजाद हुआ था तो उस टाइम पे हमारे जो कार्यकाज थे वो इंग्लिश में चलते हुए, अंग्रेजी में चलते हुए आ रहे थे, जिस कारण उसमें ये कहा गया था कि अभी अंग्रेजी में कार्यकाज है, इतनी जल्दी हम इस प्रोसेस को चेंज नहीं कर सकते हैं। आने वाले समय में पंद्रह समय बाद जब 1965 होगा उसके बाद सभी कार्यों में हिंदी का ही प्रयोग किया जाएगा और हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हुआ। राजभाषा अधिनियम होता है, अधिनियम आता है कब, 1963 में। और इस अधिनियम में यह प्रावधान किया गया कि 26 जून 1965 से हिंदी तो संघ की राजभाषा रहेगी ही रहेगी, इसी के साथ साथ अंग्रेजी को भी संघ की राजभाषा के रूप में प्रयुक्त किया जाएगा। और यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में एक बार प्रश्न पूछा भी जा चुका है दोस्तों कि किस अधिनियम के तहत यह कहा गया था कि हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी को भी संघ के सभी प्रायोजनों में बराबर या फिर संघ के सभी कार्यों हेतु भाषा के रूप में मान्यता दी जाएगी। तो राजभाषा अधिनियम 1963 के तहत ही कहा गया था, ठीक है। और ये लागू कब से हुआ था, 1965 से लागू हुआ था राजभाषा अधिनियम 1963।
तो ये याद रखना आपको, 10 मई 1963 को राजभाषा अधिनियम पारित हुआ था, काफी महत्वपूर्ण है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि राजभाषा अधिनियम में संशोधन कब हुआ, ठीक है। तो राजभाषा अधिनियम में संशोधन हुआ था कब दोस्तों, 1967 में। तो दो क्वेश्चन है, राजभाषा अधिनियम पारित कब हुआ था सबसे पहले, तो राजभाषा अधिनियम पारित हुआ था 1963 में। और राजभाषा अधिनियम में संशोधन कब हुआ, वो हुआ 1967 को, और कब, 27 नवंबर 1967 को, ठीक है। इसके तहत ऐसा कहा गया था दोस्तों कि संसद में आ, सरकार के मतलब राजभाषा के रूप में हिंदी को रखा जाएगा और उसी के साथ साथ अंग्रेजी का भी प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। यानी कि संसद में एक विधेयक भी इसके संबंध में प्रस्तुत किया गया था जिसमें राजभाषा अधिनियम पारित किया गया था, कब, 27 नवंबर 1967 को। ये क्वेश्चन आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं, ठीक है। और इसको अगर बात करें, संशोधन तो हुआ 1967 में, लेकिन इसे लागू कब से किया गया, राजभाषा अधिनियम में संशोधन जो हुआ 1967 में, उसे 1968 से लागू किया गया था, ठीक है। और 1967 में जो ये संशोधन था, इसमें मेनली कहा गया था कि जो हमारे दक्षिण के राज्य हैं मेनली जहां पर हिंदी नहीं बोली जाती है, वहां की विधानसभाएं या संसद जब तक चाहें हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी भाषा का प्रयोग कर सकती हैं या फिर अपनी स्थानीय भाषा का प्रयोग कर सकती हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है कि राजभाषा नियम 1976 में गौ क्षेत्र में कौन सा राज्य सम्मिलित है। अब ये क्वेश्चन दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीसीएस के लगभग लगभग एग्जाम्स में इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं कि राजभाषा नियम जो 1976 में आया था उसके गौ क्षेत्र में कौन सा राज्य सम्मिलित है। तो इसमें कौन सा सम्मिलित है दोस्तों, वो है असम, ठीक है। अब देखिए तीन क्षेत्र हैं जो हमारा राजभाषा अधिनियम की दोस्तों धारा है एक आठ के आठ धारा के तहत दूसरा जो भाग है उसके राजभाषा नियम 1967 में जो हमारे राज्य हैं उनको तीन क्षेत्रों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। राजभाषा नियम 1976 के तहत कितने क्षेत्रों में, तीन क्षेत्रों में। एक है क क्षेत्र के अंतर्गत स्थित राज्य, दूसरे हैं ख क्षेत्र में स्थित राज्य और तीसरे हैं ग क्षेत्र में स्थित राज्य, ठीक है। अगर आप नोट करना चाहते कर सकते हैं। तो क क्षेत्र में कौन कौन से राज्य आते हैं, जैसे कि बिहार, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और केंद्र शासित प्रदेश में अंडमान केंद्र, अंडमान निकोबार, ठीक है, ये आते हैं। ख क्षेत्र में कौन कौन से आते हैं, उसमें आते हैं जैसे कि गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब, चंडीगढ़, ये आते हैं, ठीक है। ऐसे गौ क्षेत्र में क्या आता है, गौ क्षेत्र में आता है असम, ठीक है। तो ये तीनों आपको नोट करने हैं दोस्तों कि 1976 में जो राजभाषा नियम आया था उसमें जो हमारी क्षेत्र थे उनको मतलब राज्यों को कितने क्षेत्रों में विभक्त किया गया था, तो तीन क्षेत्रों में, क क्षेत्र, ख क्षेत्र और ग क्षेत्र, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों राजभाषा नियम जो 1976 में आए थे उसमें यह भी कहा गया था कि तीन भाषाओं का आप प्रयोग कर सकते हैं। तीन भाषाएं कौन कौन सी, एक तो होगी हमारी क्या, प्रधान राजभाषा। प्रधान राजभाषा कौन सी होगी, वो होगी हिंदी, ठीक है। दूसरी भाषा कौन सी होगी जो कि है सहायक राजभाषा। सहायक राजभाषा कौन सी हो गई, अंग्रेजी, ठीक है। और तीसरी कौन सी हो जाएगी, वो हो जाएगी प्रादेशिक भाषा, प्रादेशिक भाषा। तो इस प्रकार का प्रश्न भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि किस नियम के अनुसार ये त्रिभाषा फॉर्मूले को अपनाया गया था। इसे आप कह सकते हैं क्या, त्रिभाषा फॉर्मूला, यानी कि प्राथमिक भाषा हिंदी, सहायक राजभाषा या सहायक भाषा अंग्रेजी और प्रादेशिक भाषा, ये तीन क्या थे, ये त्रिभाषा फॉर्मूला कहा गया था, जो कि 1976 के राजभाषा नियम के तहत ही फॉलो हुआ था। अगला हमारा क्वेश्चन है कि राजभाषा नियम 1976 में ख क्षेत्र में कौन सा जिला सम्मिलित नहीं है? तो ख क्षेत्र में मैंने आपको जिले बताए थे कौन कौन से, गुजरात, महाराष्ट्र और पंजाब, ठीक है। तो कौन सा सम्मिलित नहीं है? हरियाणा सम्मिलित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका डायरेक्टली राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है राजभाषा विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो राजभाषा विभाग की स्थापना की गई थी दोस्तों कब? 25 जून 1975 को। आप इसे डायरेक्टली नोट कर लीजिएगा कब की गई थी, 25 जून 1975 को। अगला हमारा क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति ने राजभाषा आयोग के गठन का आदेश किस वर्ष जारी किया था? अब ये क्वेश्चन भी काफी अच्छा है दोस्तों, क्योंकि यहां से भी एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि राष्ट्रपति ने राजभाषा आयोग के गठन का आदेश सर्वप्रथम कब पारित किया गया था? वह क्या था 1955 में, ठीक है। और किस आर्टिकल के तहत? तो संविधान के जो आर्टिकल नंबर है हमारा कौन सा, 344, आर्टिकल नंबर 344 के तहत ही दोस्तों राष्ट्रपति ने जून 1955 में बीजी खैर की अध्यक्षता में बीजी खैर आयोग का गठन किया था। तो बीजी खैर राजभाषा जो आयोग था इसका गठन किस राष्ट्रपति ने किया था, किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 344 के तहत, ठीक है। 344 में ऐसा कहा गया दोस्तों कि राजभाषा के संबंध में राष्ट्रपति 5 वर्ष के उपरांत कुछ संशोधन करेगा या नियम बनाएगा और संसद 10 वर्ष के पश्चात कुछ नियम या फिर संशोधन करेगी, ठीक है। तो जब 1950 में देखिए rajbhasha hindi के रूप में लागू हो गई, लेकिन 1955 में फिर राष्ट्रपति के द्वारा इसमें एक आदेश जारी किया गया कब? 1955 में, और बीजी खैर आयोग की इसमें स्थापना की गई थी, ठीक है। बीजी खैर आयोग, ये प्रश्न एग्जाम में पूछा भी गया दोस्तों कि राजभाषा आयोग का गठन सर्वप्रथम कब किया गया था? 1955 में। किसकी अध्यक्षता में किया गया था? बीजी खैर की अध्यक्षता में किया गया था, जिस कारण इसे बीजी खैर आयोग के नाम से भी जाना जाता है, जो कि काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। और बीजी खैर आयोग, चलिए बा, बाकी चीज़ें तो आप डिटेल्स में कभी हम बाद में बात कर लेंगे, तो आप यहाँ पर याद कर सकते हैं शायद 7 जून, ठीक है। आप एक बार चेक कर लीजिएगा, 7 जून 1955 होना चाहिए इसका आंसर, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? और ये क्वेश्चन भी दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है। देवनागरी लिपि देखिए मैंने आपको बता दिया, वर्णात्मक या फिर अक्षरात्मक लिपि है, ठीक है। अब पूछा गया है कि देवनागरी लिपि का जो विकास है वह किस लिपि से हुआ है, तो वह है दोस्तों ब्राह्मी लिपि से। तो ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों ये प्रश्न भी थोड़ा सा अजीब सा पूछा जाता है। यहां पर प्रश्न होना चाहिए था मेरे ख्याल से कि देवनागरी लिपि का की आदि जननी, देवनागरी लिपि की आदि जननी या देवनागरी लिपि की उत्पत्ति किस लिपि से हुई है, ठीक है। तो वो हो जाएगा वहां पे कि ब्राह्मी लिपि, ठीक है। अब देवनागरी लिपि का उद्गम दोस्तों ब्राह्मी लिपि से हुआ है, ठीक है। और ब्राह्मी के बाद कुछ टाइम तक चलती है क्या, ब्राह्मी के बाद आती है क्या, गुप्त लिपि, ठीक है। गुप्त लिपि के बाद आती है क्या दोस्तों, कुटिल लिपि, और कुटिल लिपि के बाद आती है प्राचीन नागरी लिपि, और प्राचीन नागरी लिपि के बाद आती है क्या, देवनागरी लिपि, ठीक है। जिस प्रकार हम हिंदी का विकास क्रम पढ़ते हैं दोस्तों, सर्वप्रथम संस्कृत पढ़ते हैं, हिंदी की जो हमारी आदि जननी होती है कौन सी, संस्कृत होती है। उसके बाद संस्कृत आ जाते हैं पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अवहट्ट, फिर हम हिंदी में आते हैं। उसी प्रकार से जो हमारी देवनागरी लिपि है उसका भी विकास क्रम है, सर्वप्रथम ब्राह्मी लिपि, फिर गुप्त लिपि, फिर कुटिला लिपि, ये मतलब कुटिल लिपि, फिर आता है उसके बाद प्राचीन नागरी लिपि और उसके बाद आती है देवनागरी लिपि। तो प्रश्न पूछा गया है कि देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है, तो ऑप्शन के अनुसार यहाँ पर हो जाएगा क्या दोस्तों, ब्राह्मी लिपि या फिर देवनागरी लिपि की आदि जननी या देव, देव, देवनागरी लिपि की उत्पत्ति किस लिपि से हुई है, तो हो जाएगी क्या, ब्राह्मी लिपि से, ठीक है। जिस प्रकार हिंदी की आदि जननी कौन सी है, संस्कृत है हिंदी भाषा की, उसी प्रकार देवनागरी लिपि की आदि जननी लिपि कौन सी है, वो है ब्राह्मी लिपि, ठीक है। डायरेक्टली आपको ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लेना है। और एक प्रश्न दोस्तों यहाँ से इस प्रकार का शायद पहले पूछा जा चुका है कि देवनागरी लिपि का प्रथम प्रयोग हमें कहां मिलता है, ठीक है, इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था। तो गुजरात के राजा जय भट्ट, और यह प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि शायद पांच से छह बार दोस्तों अलग अलग एग्जाम्स में प्रश्न पूछा जा चुका है कि देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम जो एक शिलालेख या उपयोग हमें कहां प्राप्त होता है, तो गुजरात के राजा जय भट्ट का दोस्तों 700 से 800 ईस्वी के आसपास का एक शिलालेख प्राप्त हुआ है जिसमें देवनागरी लिपि के सर्वप्रथम प्रयोग के बारे में पता चलता है। कौन सा, गुजरात के राजा जय भट्ट का, कब से, 700 से 800 ईस्वी के बीच का ये एक इनका शिलालेख मिला जिसमें देवनागरी लिपि का प्रयोग किया जाता है। और दे, देवनागरी लिपि को दोस्तों दक्षिण में कहा जाता है नंदी नागरी लिपि, नंदी नागरी लिपि, ठीक है। तो कभी कभी आपसे हो सकता है प्रश्न देवनागरी ना पूछ के नंदी नागरी पूछ दे, ठीक है। तो नंदी नागरी भी क्या है, देवनागरी का ही एक उपनाम आप समझ सकते हैं, ठीक है। और मेनली दोस्तों ये जो ये देवनागरी लिपि है इसका संबंध देव भाषा, इसका संबंध मेनली संस्कृत से होने के कारण ही इसे लास्ट में देवनागरी लिपि या देवभाषा संस्कृत से इसका संबंध होने के कारण ही इसे देवनागरी लिपि कहा जाने लगा, ठीक है। अब ऐसा ही एक क्वेश्चन है जो कि आपको कंफ्यूज करेगा, मैंने आपको इसलिए बताया था यहाँ पे। क्या अगला क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। अब देखिए यहाँ पर विकास पूछ दिया है तो इसका आंसर आ जाएगा किस लिपि से दोस्तों, कुटिल लिपि से। कौन सी लिपि से, कुटिल लिपि से। क्योंकि मैंने आपको बताया था सबसे पहले देवनागरी लिपि की आदि जननी कौन सी है, ब्राह्मी लिपि। उसके बाद कौन सी आती है, गुप्त लिपि। फिर आती है कौन सी दोस्तों, आती है कुटिल लिपि। कुटिल लिपि के बाद आती है प्राचीन नागरी लिपि और उसके बाद आती है क्या, नागरी लिपि। तो ऑप्शन के अनुसार देवनागरी लिपि का विकास कहां से हुआ है, कुटिल लिपि से। अगर यहाँ पे प्राचीन नागरी ऑप्शन में होता तो आप प्राचीन नागरी को भी टिकअप कर सकते थे। जैसे कि हम दोस्तों हिंदी में पढ़ते हैं, सबसे पहले हिंदी का विकास क्रम आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, संस्कृत आती है, संस्कृत के बाद आती है पाली, ठीक है, ये तो बेसिक्स है। पाली के बाद आती है प्राकृत, प्राकृत के बाद आती है क्या, अपभ्रंश, और अपभ्रंश के बाद आती है क्या, अवहट्ट, अवहट्ट और अवहट्ट के बाद आती है क्या, हमारी हिंदी। तो हिंदी की आदि जननी कौन सी हो गई, संस्कृत हो गई, ठीक है। उसी प्रकार देवनागरी लिपि की आदि जननी कौन सी होगी, हो गई ब्राह्मी लिपि। और हम जब हम पढ़ते हैं कि हिंदी का विकास किस भाषा से हुआ है, इस प्रकार से प्रश्न पढ़ते हैं, हिंदी का विकास कहाँ से हुआ है, तो हम पढ़ते हैं क्या, अपभ्रंश से, और अपभ्रंश से या अवहट्ट से, ठीक है। तो उसी प्रकार जो हमारी देवनागरी लिपि है उसका विकास भी कहाँ से होता है, वो होता है कुटिल लिपि से। और कुटिल लिपि अगर ऑप्शन में नहीं होगा तो आप अगर प्राचीन नागरी लिपि होगा तो प्राचीन नागरी लिपि आप सही कर सकते हैं। तो ऑप्शन बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता देवनागरी में नहीं है। इसमें जैसा उच्चारण होता है वैसा ही लिखा जाता है। इसमें एक ध्वनि के लिए एक ही प्रतीक है। इसमें शिरोरेखा का महत्वपूर्ण प्रयोग है। विकास की दृष्टि से यह लिपि ब्राह्मी और खरोष्टी की समकालीन है। तो इसमें से कौन सा सही नहीं है पूछा गया है, तो ऑप्शन नंबर डी इसमें दोस्तों सही नहीं है, क्योंकि विकास की दृष्टि से ये ब्राह्मी लिपि और खरोष्टी के समकालीन नहीं है, क्योंकि देवनागरी लिपि की जो आदि जननी है वह कहलाती है क्या, ब्राह्मी। तो समकालीन कहाँ से हो जाएगी। जबकि और जो पॉइंट है कि जैसा उच्चारण होता है वैसा ही लिखा जाता है, बिल्कुल सही है। एक ध्वनि के लिए एक ही प्रतीक होता है, बिल्कुल सही है। शिरोरेखा, शिरोरेखा यानी कि जो हम नाम लिखते हैं, जैसे कि मैंने लिखा लिखा नमक, अब ये नमक लिख दिया, अगर आपने नमक लिखा ना ये देवनागरी लिपि नहीं है जब तक आपने इसके ऊपर ये शिरोरेखा नहीं डाली, ठीक है। इसी के और ये किस प्रकार की लिखी है, वर्णात्मक, वर्णात्मक या फिर अक्षरात्मक, ये आपको दोनों नोट करने हैं, ठीक है। और लिखाई और छपाई के लिए इसमें एक ही प्रकार का प्रयोग होता है, और इसमें जो ध्वनियों का क्रम होता है वह किस प्रकार का होता है, वैज्ञानिक, ठीक है। तो देवनागरी लिपि में ध्वनियों ध्वनियों का क्रम वैज्ञानिक होता है। वैसे तो काफी सारी चीजें हैं यार पढ़ने के लिए, तो उतना तो अभी हम डिस्कशन नहीं कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि देवनागरी लिपि के सुधार के संदर्भ में औ की बारखड़ी को किसने भ्रामक माना था। अब देखिए काफी खतरनाक सा क्वेश्चन है कि औ की बारखड़ी को किसने भ्रामक माना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसने दोस्तों, आचार्य नरेंद्र देव समिति ने, ठीक है। और आचार्य नरेंद्र देव समिति की स्थापना कब की गई थी, 1947 में दोस्तों देवनागरी लिपि सुधार समिति की स्थापना की गई थी। इसके जो अध्यक्ष थे कौन थे, आचार्य नरेंद्र देव जी थे, थे। और उन्हीं आचार्य नरेंद्र देव की समिति ने कहा था कि देवनागरी लिपि के सुधार के संदर्भ में औ की बारखड़ी भ्रामक है, ठीक है। औ की बारखड़ी को भ्रामक किसने माना था, तो ये क्वेश्चन वैसे तो काफी हाई स्टैंडर्ड के एग्जाम में दोस्तों पूछे जाते हैं, UKSSSC में शायद कम ही पूछे हैं, लेकिन आने वाले एग्जाम्स में कुछ नहीं कहा जा सकता है। अब देखिए हिंदी की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है, तो ये तो काफी इजी सा क्वेश्चन है, सभी लोगों ने पढ़ा होगा कि हिंदी की उत्पत्ति कौन से अपभ्रंश से हुई है दोस्तों, ये हुई है शौरसेनी अपभ्रंश से। कौन से, शौरसेनी अपभ्रंश से हिंदी की उत्पत्ति हुई है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि मानक हिंदी से क्या तात्पर्य है। देखिए ऑप्शन आप पढ़ सकते हैं, साहित्यिक पुस्तकों की भाषा, असाधारण बोलचाल की भाषा, शिष्ट और सुशिक्षित लोगों की भाषा, केवल पढ़ाई लिखाई के कामकाज में लाई जाने वाली भाषा, ठीक है। तो मानक हिंदी से क्या, क्या तात्पर्य है दोस्तों, शिष्ट और सुशिक्षित लोगों की भाषा। तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा, शिष्ट और सुशिक्षित लोगों की भाषा, ठीक है। अब देखिए जो मानक हिंदी है, मानक हिंदी को हमने कह तो दिया दोस्तों कि क्या शिष्ट और सुशिक्षित लोगों की भाषा, लेकिन इसका विकास कैसे हुआ है, ठीक है। सबसे पहले हमारा इसके भी अलग अलग दोस्तों चरण होते हैं। सबसे पहले बोली होती है, बोली के बाद आती है भाषा, और भाषा के बाद आती है मानक भाषा। बोली यानी कि जब जो कोई भी भाषा है हमारी वो काफ़ी एक छोटे क्षेत्र में बोली जाती है, उसमें साहित्य की रचना नहीं हो रही है, ये सब चीज़ें बोली में आती है। उसके बाद बनती है भाषा दोस्तों कि धीरे धीरे उसमें साहित्य की रचना होने लगी, कुछ क्षेत्र में बोली जाने लगी। उसके बाद आती है मानक भाषा, यानी कि जब उसका जो स्तर है, भाषा का स्तर, वह काफ़ी विस्तार हो जाता है उसमें और काफ़ी एक अच्छा आदर्श ग्रहण कर लेती है वो भाषा, उसमें रचनाएँ अधिक से अधिक होने लगती हैं, शब्दावलियाँ बनने लगती हैं, शास्त्र शास्त्र लिखे जाते हैं, तकनीकी लिखी जाती है, शैक्षणिक योग्यताएँ लिखी जाती हैं, यानी कि भाषा का शुद्धतम रूप, सबसे शुद्धतम रूप या फिर शिष्ट और सुशिक्षित लोगों की भाषा या सबसे विकासशील भाषा, वही हमारी कहलाती है कौन सी, मानक भाषा, ठीक है। तो यही आपका क्वेश्चन है जिसे हम स्टैंडर्ड लैंग्वेज भी कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो मानक भाषा का तात्पर्य क्या है, शिष्ट और सुशिक्षित लोगों की भाषा, ठीक है। और ये मेनली भाषा के अगर विकास में देखें तो ये सबसे लास्ट चरण होता है, ठीक है, यानी कि सबसे पहले आती है बोली, फिर आती है भाषा और फिर बनती है हमारी मानक भाषा। तो ये पॉइंट आपको आप डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं। जैसे कि हम बात करें मानक हिंदी में जो हम वर्णमाला पढ़ते हैं ना, जैसे अ आ इ उ क ख ग घ ङ, ये सभी क्या हैं, ये सभी मानक हिंदी वर्णमाला के तहत ही आती हैं, ठीक है। अब हम जो अपने गाँव घरों में मेनली लैंग्वेज बोलते हैं तो वो आप कह सकते हैं कि वो मेनली बोली में आती है, हो सकता है बोली के ऊपर वो भाषा में भी आने लगी हों। अगला क्वेश्चन है कि विश्व प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में कब संपन्न हुआ था? तो ये तो काफी इजी क्वेश्चन है, अभी मैं थोड़ी देर पहले आपको बताया कब, दस जनवरी, दस जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को दोस्तों प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में हुआ था। कब? दस जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को, ठीक है। उसके बाद दोस्तों भारत में उन्नीस सौ पचहत्तर में जो पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था वो भारत में ही हुआ था, नागपुर में, ठीक है। उसके बाद इसकी अध्यक्षता किसने करी थी? वो करी थी मॉरिशस के प्रधानमंत्री ने, ठीक है। मॉरिशस के प्रधानमंत्री कौन थे उस टाइम पे? Doctor sir Seewoosagur Ramgoolam. Doctor sir Seewoosagur Ramgoolam ने इसकी अध्यक्षता करी थी, जो कि उस टाइम पे मॉरिशस के प्रधानमंत्री थे। इसके बाद होता है क्या, तीसरा विश्व हिंदी सम्मेलन। ये भी एग्जाम में पूछा गया दोस्तों उत्तराखंड के ही कि तीसरा विश्व हिंदी सम्मेलन कब हुआ था? अट्ठाईस से तीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को, जो कि नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। कहाँ? न्यू दिल्ली में आयोजित। उसके बाद हुआ था क्या, दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन। ये कहाँ हुआ था दोस्तों? सितंबर दो हज़ार पंद्रह में। कहाँ हुआ था? भोपाल, भारत में। कहाँ हुआ था ये? भोपाल, भारत में हुआ था, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है दोस्तों? तो वो मराठी। मराठी जो भाषा है वह देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। जैसे अगर हम बात करें देवनागरी लिपि में कौन कौन सी भाषाएं लिखी जाती हैं, तो हिंदी के साथ साथ ही संस्कृत हो गया और मराठी हो गया, नेपाली हो गया, कोंकणी हो गया, ये सभी भाषाएं क्या होती है, देवनागरी लिपि में बोली जाती हैं, ठीक है, या लिखी जाती है, ठीक है। अगला अगर हम बात करें दोस्तों पंजाबी, पंजाबी कौन सी लिपि में लिखी जाती है, ये भी प्रश्न पूछा गया है, तो पंजाबी गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है, ठीक है। और जो कौन सी लिपि में, गुरु लिपि में, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें अंग्रेजी, फ्रेंच या फिर जर्मन, ये कौन सी लिपि में लिखी जाती है, तो ये रोमन लिपि में लिखे जाते हैं। इसके साथ साथ अगर हम बात करें उर्दू, अरबी, फारसी, ये कौन सी लिपि में लिखी जाती है, तो ये फारसी लिपि में लिखी जाती है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि प्रयाग की हिंदी संस्था कौन सी है, ठीक है। तो प्रयाग की हिंदी संस्था कौन सी है, वो है हिंदी साहित्य सम्मेलन, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ दस में। हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग की स्थापना उन्नीस सौ दस में हुई थी और इसके प्रथम सभापति थे कौन, मदन मोहन मालवीय जी, ठीक है। तो वैसे दोस्तों क्वेश्चन तो बहुत सारे बचे हैं, आप यहाँ पे इसके आंसर दे सकते हैं कि पश्चिमी राजस्थान की बोली कौन सी है, कौरवी किस बोली को कहते हैं, और खड़ी बोली में लिखित प्रथम महाकाव्य कौन सा है, महात्मा गांधी ने हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए किस संस्था की स्थापना की थी, खड़ी बोली hindi ka vikas क्रम किस अपभ्रंश से माना जाता है, कौन सी लिपि संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं है, हिंदी का पहला समाचार पत्र उदर मार्दन कलकत्ता से कब प्रकाशित किया गया था, खड़ी बोली का प्रयोग सबसे पहले किस पुस्तक में किया गया है, मगही किस हिंदी प्रदेश की बोली है? तो इतने क्वेश्चन आप आंसर की मैं आंसर दे सकते हैं दोस्तों, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके आंसर बता दूंगा डिटेल एक्सप्लेनेशन के सहित। वीडियो शायद काफ़ी लंबा बन गया है। और इसी के साथ साथ दोस्तों हमारा हिंदी का ऑनलाइन क्लास भी शुरू होने वाली है सत्रह अगस्त से, जो कि चार से पाँच महीने का आपका कोर्स होगा दोस्तों। Uksssc के सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, साथ ही साथ UKPSC के प्रीलिम्स और मेन्स के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपका ये कोर्स, ठीक है। डिटेल्स तो नहीं होगा दोस्तों मेन्स के लायक, लेकिन हाँ हेल्पफुल काफ़ी रहेगा, आप लोगों को काफ़ी समझ मिलेगी इस कोर्स से। अगर आप इस कोर्स में जुड़ना चाहते हैं तो हमसे दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको डेली क्लासेस तो दी ही जाएंगी दोस्तों, उसी के साथ साथ में आपको प्रैक्टिस सेट्स भी दिए जाएंगे और प्रीवियसली जो क्वेश्चंस आए हुए हैं वह भी दिए जाएंगे, ठीक है। अगर आपने हिंदी अच्छी तरीके से नहीं पढ़ी है या आपको समझ में कम आती है तो आप हमारे इस कोर्स से जुड़ सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों हमारा उत्तराखंड का ऑनलाइन कोर्स भी चलता है, जो कि सत्ताईस जुलाई से आपका शुरू होने वाला है। उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स के लिए, Uksssc, UKPSC और अन्य सभी एग्जाम्स के लिए अगर आप उससे जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमें दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। और उत्तराखंड का भले ही कोई भी एग्जाम हो दोस्तों, हम काफ़ी डिटेल्स में आपको वहाँ पे उत्तराखंड का सिलेबस कंप्लीट कराते हैं। नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं seven four one seven five four zero six one six और nine four double one five nine five zero eight zero. हमारे उत्तराखंड के ऑनलाइन कोर्स में आपको क्या क्या मिलता है दोस्तों, छह से सात महीने का ये आपका कोर्स है, जिसमें आपको daily Monday to Friday video lectures मिलते हैं तीस मिनट से लेकर एक घंटे के बीच के, जो कि रिकॉर्डेड रहते हैं। इसी के साथ साथ में आपको पर सैटरडे प्रैक्टिस सेट मिलते हैं, थर्टी प्रैक्टिस सेट आपको इसमें दिए जाते हैं। और इसी के साथ साथ में दोस्तों टू थाउजेंड वन लाइनर इंपोर्टेंट प्रश्नोत्तरियां भी आपको दी जाती है और काफ़ी सारी अन्य पीडीएफ्स भी आपको हमारे इस कोर्स के माध्यम से दी जाती है। और ये कोर्स आपका सभी एग्जाम्स, कनिष्ठ सहायक, उत्तराखंड पुलिस, वीडियो, वीपीडीओ और जो आने वाली पोस्टें रहती है, व्यक्तिगत सहायक, बंदी रक्षक, सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो अगर आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं और नहीं भी जुड़ना चाहते हैं तो कोई बात नहीं दोस्तों, हम तो आप लोगों के लिए वीडियो बनाते रहते हैं। यूट्यूब पर आप हमारी काफ़ी सारी वीडियोज पड़ी हुई है, उनको फॉलो कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं, एक अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video. अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जी जरूर करें। धन्यवाद।